अस्सलाम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. और आज हम indoor plants में एक और प्लांट बढ़ाने वाले हैं। ये टच मी not का प्लांट है, देखिए कितना ग्रीन हो रहा है। और अभी इसको आप सीड से ग्रो कीजिए या कटिंग से बरसात में ग्रो कीजिएगा। आज हम आपसे बालकनी के लिए एक प्लांट शेयर करने वाले हैं और उसको रिपोर्ट भी करेंगे। तो ये है अरेलिया का प्लांट। मैंने कल शॉपिंग की थी, सिर्फ दो प्लांट्स लिए थे। एक ये अरेलिया का खूबसूरत लीव्स वाला वेरीगेशन है इसमें इसमें एक ग्रीन लीफ वाला भी आता है प्लेन, लेकिन इसमें वेरीगेशन है ग्रीन एंड वाइट और साइड साइड में कुछ कटिंग्स भी है। तो ये बहुत खूबसूरत प्लांट मुझको लग रहा था, इजी टू ग्रो है और आसानी से प्रोपोगेट भी हो जाता है। और दूसरा प्लांट है ये लिली, ये बल्ब से ग्रो किया जाता है। इसमें एक ही बल्ब है और शायद ये ताज़ा ही लेकर आए हैं। और भी सारी लिली के कलर्स हैं हमारे पास, लेकिन ये ऑरेंज है और ये ऑरेंज मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने इसको लिया। तो इसको लगा लेते हैं। देखिए रूट्स काफ़ी डेवलप हैं। पॉलीथीन को कट करके निकाल देते हैं। नौ बजे ही इतनी गर्मी है, तेज़ धूप है। मिट्टी आपको पता ही होना चाहिए, होगा भी कि indoor plants के लिए हमको रिवर सैंड ज़रूर मिला लेना चाहिए मिट्टी के अंदर। वन वन का रेशियो भी आप ले सकते हैं, यानी one percent cow dung compost, vermi compost या फिर रिवर सैंड वन परसेंट, और इसके साथ में आप इसमें राइस हस्क मिला सकते हैं। पोरस बनाती है मिट्टी को, वेल ड्रेन भी बनाती है। तो इन सब चीज़ों को मिला लीजिए, थोड़ा सा फंगिसाइड मिला लीजिए, ना हो तो हल्दी पाउडर मिला लीजिए। इस तरह की मिट्टी ऑल पर्पज़ होती है, ऐसी Soil में आप कोई भी प्लांट लगा सकते हैं। इसकी ये पॉलीथीन शीट हटा देते हैं कट करके या फाड़ कर निकाल दीजिए और रूट बाउल को बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना कीजिए, ऐसे ही लगा दीजिए। मिट्टी उसमें चिकनी नहीं है, ना रेड Soil है, तो ऐसे भी आप लगा सकते हैं। वैसे भी इससे प्लांट से थोड़ा सा बड़ा प्लांटर है और एक आध साल तक हमें शायद रिपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। जब थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो फिर से इससे बड़ा पॉट हम इसको दे देंगे। अभी तक के लिए तो यही पॉट ठीक है, दस इंच का, आठ इंच का या बारह इंच का। इसको छोटे से छोटे प्लांटर में लगाया जा सकता है। और मिट्टी में देखिए यहाँ पर अर्थवॉर्म भी है, केचुए जो मिट्टी को बहुत सॉफ्ट बनाते हैं उसको खा खा कर। आपका गार्डन कभी सूना ना लगे, बालकनी गार्डन हो या टेरेस गार्डन हो, तो हमको परमानेंट प्लांट ज़रूर ऐड करते रहना चाहिए। विंटर्स के प्लांट जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं वो वक्त बेवक्त ख़त्म होते चले जाते हैं। ऐसे में खाली खाली गार्डन अच्छा नहीं लगता है, तो परमानेंट प्लांट, indoor plant इसको आप ज़रूर लगाइए।
आप अपने घर में, कमरे में, यहाँ विंडो के आसपास ऐसे प्लांट लगा सकते हैं जिनको ज़्यादा धूप नहीं चाहिए होती है, ज़्यादा धूप में जल जाते हैं और इसको ब्राइट लाइट चाहिए या मॉर्निंग की या इवनिंग की, बस थोड़ी सी सनलाइट इसको चाहिए है। बाकी अगर ना भी धूप आती हो तो अच्छी लाइट आना चाहिए। ऐसी जगह पर आप इसको रखिए। तो हमने रिपोर्ट कर दिया है। अब हम लिली के इस बल्ब को भी ग्रो कर देते हैं। ये भी इसी तरह की सैंडी Soil है, वेल ड्रेन Soil है और इसमें अच्छे से ड्रेनेज होल बने हैं। तो हम इस रूट बॉल को भी डिस्टर्ब नहीं करते हैं और पॉलीथीन मैंने कट करके निकाल दी है। बस ऐसे ही रखते हैं, साइड से मिट्टी डालते हैं, पानी डालते हैं, बस हो गया। इसके अलावा भी बहुत से अरेलिया की वैरायटीज़ होती है, डिफरेंट डिफरेंट शेड्स होते हैं, कलर होते हैं, छोटी बड़ी पत्तियां होती हैं। तो आप कोई भी अरेलिया यूज़ करिए, बहुत खूबसूरत लगते हैं, हार्डी प्लांट होते हैं। कटिंग से आप इजीली प्रोपेगेट कर सकते हैं। इसकी कटिंग रेनी सीज़न में लगा दीजिए, छोटी सी छोटी कटिंग कहीं पर भी ग्रो हो जाती है। Not area से लगाइए और बारिशें शुरू होंगी तो मैं भी कटिंग्स लगा लगा कर इसके प्लांट्स को बढ़ाना चाहूँगी क्योंकि बहुत खूबसूरत अरेलिया होता है। ज़्यादा कंपोस्ट या फर्टिलाइज़र की अरेलिया प्लांट को ज़रूरत नहीं पड़ती है। नाइट्रोजन बेस इस पर खाद डालिए और क्योंकि ये सिर्फ पत्ते ही देगा, ग्रीन पत्ते वाले प्लांट्स को नाइट्रोजन खाद देना चाहिए क्योंकि इससे अच्छे से डेवलपमेंट होता है, लीव्स अच्छी होती हैं। प्रूनिंग करते रहिए, बुशी बना रहेगा, राउंड शेप में गोल गोल कट करते रहिए, बहुत खूबसूरत लगेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।